नमस्कार इस कारकम में उपस्तित विभिन राज्यों के राजपाल स्री अलग-अलग राज्यों में मौझूद मुख्यमंत्री साथी केंद्रिय मंत्री मनल के मेरे सदस्य राज्यों के मंत्री सांसद गर्ण विधाय गर्ण अन्य जन प्रतिनी धी और मेरे परिवार जनो देश में आधुनिक कनेक्टिविटी के विस्तार का ये अभूत पुर्व आउसर है इंफ्रास्ट्रक्चर विकास की स्पीड और स्केल एक सो चालीस करोड भारतियों की आकांशाओं से बिल्कुल मैच कर रही है और यही तो आज का भारत चाहता है यही तो नए भारत के युवाओं, उद्यम्यों, महिलाओं, प्रोफेशनल्स, कारोवारियों, नवकरी पेशा से जुड़े लोगों की एस्पिरेशन्स है आज एक साथ नव वंदे भारत प्रेन की शुरुवात होना भी इसी का उदारम है आज एक साथ राजस्थान, गुजरात, बिहार, जारखन, पस्चिम मंगाल, उडिशा, तमिलनाडू, आंदरप्रदेश, तेलंगना, करनाटरका और किरला के लोगों को वंदे भारत एक्सप्रेस की सुविधा मिली है आज जिन ट्रेनों को शुरू किया गया है, वे पहले की तुलना में ज्यादा आधुनिक और आराम दायट है ये बंदे भारत ट्रेने नए भारत के नए जोश, नए उत्सा और नई उमंग का प्रतीक है मुझे इस बात की भी खुशी है कि बंदे भारत का क्रेश लगातार बढ़ रहा है इससे अब तक एक करोड ग्यारा लाग से ज़्यादा यात्री सफर कर चुके हैं और ये संख्या दिनों दिन बढ़ती जा रही है साथियों, देश के अलग-अलग राज्यों और केंद्रसासित प्रदेश के लोगों को अब तक पचीस बंदे भारत ट्रेनों की सुविदा मिल रही है अब इसमें नव और बंदे भारत एक्स्प्रस जूड जाएगी वो दिन दूर नहीं जब बंदे भारत देश के हर हिस्से को कनेक करेगी मुझे खुशी है कि बंदे भारत एक्स्प्रेश अपने उद्देश को बहुत खुबी पुरा कर रही है ये ट्रेन उन लोगों के लिए बहुत महत्वपुन हो गई है जो सफर का सबाएं कम से कम रखना चाहते हैं ये ट्रेन उन लोगों की बहुत बड़ी जरुवत बन गई है जो दूसरे शहर में कुछ गंटों का काम खत्म करके उसी दोन उसी दीन लोट आना चाहते हैं बंदे भारत ट्रेनों ने परियटन और आर्थिक गतिविध्यों में भी तेजी ला दी है जिन जगवं तक बंदे भारत एक्स्प्रेस की सुविधा पहुँच रही है वहाँ परियटकों की संख्या बढ़ रही है परियटकों की संख्या बढ़ने का मतलब है वहाँ कारोबारियों, दुकानदारों की आयमें भी बढ़ोत्री हो रही है इससे वहाँ रोजगार के नए आउसर भी तैयार हो रहे है मेरे परिवार जनों, भारत में आज जो उत्सा और आत्म विश्वास का वातावन बना है वैसा पिछले कई दसकों में नहीं बना था आज हर भारत वासी अपने नए भारत की उपलद्यों से गवरवानवित है चंद्रयान तीन की सफलता ने सामान्य मानवी की उमीदों को आस्मान पर पहुँचा दिया है आदिक्तियों एल बन की लॉंचिंग ने होसला दिया है कि अगर इरादा मजबूत हो तो कठीन से कठीन लक्ष को भी हासिल किया जा सकता है G20 समीट की कामियावी ने ये विश्वास दिया है कि भारत के पास डेमोक्रेसी, डेमोग्राफी और डाइवर्सिटी की कितनी अदभूत ताकत है आज भारत के कुटनीतिक काउशल की दुनिया भर में चर्चा हो रही है हम अमारे Women Lead Development के वीजन को दुनिया ने सरहा है अपने इस वीजन पर आगे बढ़ते हुए सरकार ने सौसद में नारी शक्ती बंदन अधिनियम पेश किया था नारी शक्ती बंदन अधिनियम के आने के बाद हर सेक्टर में महिलाओं के योगदान और उनकी बढ़ती भुमिका की चर्चा हो रही है आज कई रेल्वे स्टेशनों का संचालन भी पूरी तरह से महिला कर्मचारियों द्वारा किया जा रहा है मैं ऐसे प्रयासों के लिए रेल्वे की सरहना करता हूँ देश की सभी महिलाओं को नारी शक्ती मंदन अधिनियम के लिए फिर से बढ़ाई देता हूँ साथियों आत्म विश्वात से भरे इस माहोल के बीच अम्रित काल का भारत अपनी वर्तमान और भविश्य की जरुरोतों पर एक साथ काम कर रहा है इंफ्रास्ट्रक्चर की प्लानिंग से लेकर एग्जिकूशन तक में हार स्टेक होल्डर में तालमेल रहे इसके लिए पी एम गतिशक्ती नेशनल मास्टर प्लान बनाया गया है देश में टांस्पोर्टेशन का खर्च कम हो हमारे एक्सपोर्ट की लागत कम से कम हो इसके लिए नई लोजिस्टिक पॉलिसी लागू की गई है देश में ट्रांस्पोर्ट का एक माध्यम दूसरे को सपूर्ट करे इसके लिए मल्टी मोडल कनेक्टिविटी पर जोर दिया जा रहा है इन सारे प्रयासों का बड़ा लक्ष यही है कि भारत के नागरिक के लिए इज अब ट्रावेल बढ़े उसका किमती समय बचे ये बंदे भारत ट्रेने इसी भावना का एक प्रतिविम्ब है साथियों भारतिय रेलवे देश के गरीब और मिडल क्लास की सबसे भरोसे मन्द सहयात्री है हमारे हाँ एक दिन में जितले लोग ट्रेन में सफर करते हैं उतनी तो कई देशों की आबादी भी नहीं है ये दुर्भागे रहा कि पहले भारतिय रेलवे को आधुनिक बनाने पर उतना ध्यान दिया ही नहीं गया लेकिन अब हमारी सरकार भारतिय रेलवे के काया कल्प में जुटी है सरकार ने रेल बजेट में अभुत्पुर्व बढ़ोत्री की है 2014 में रेलवे का जुतना बजेट था इस साल उससे आठ गुना जादा बजेट दिया गया है रेल लाइनों का दहुरी करण हो बिजली करण हो नई ट्रेनों को चलागना हो नए रूट्स का निर्माण हो इन सभी पर तेजी से काम हो रहा है साथियों भारतिये रेल में यात्रियों के लिए अगर ट्रेन चलता फिरता घर होती है तो हमारे रेल्वे स्टेशन भी उनके अस्थाई गर जैसे ही होते है आप और हम जानते हैं कि हमारे यहां हजारों रेल्वे स्टेशन ऐसे हैं जो गुलामी के काल के हैं जिन में आजाजी के 75 साल बाद भी बहुत बडलाव नहीं आया था विक्सित होते भारत को अब अपने रेल्वे स्टेशनों को भी आधुनिक बनाना ही होगा इसी सोच के साथ पहली बार भारत में रेल्वे स्टेशनों के विकास और आधुनिकरण का भ्यान शुरू किया गया है आज देश में रेल यात्रियों की सुविधा के लिए रिकॉर्ड संख्या में फूट ओवर बीज लीप्स और एस्केलेटर्स का निरमाण हो रहा है कुछ दिनों पहले ही देश के पान सो से जादा बड़े स्टेशनों के री डेवलप्मेंट का काम शुरू किया गया है अम्रित काल में बने ये नए स्टेशन अम्रित भारत स्टेशन कहलाए जाएंगे ये स्टेशन आने वाले दिनों में नए भारत की पहचान बनेंगे मेरे परिवार जनों रेल्वे स्टेशन कोई भी हो उसका एक स्थापना दिवस जरूर होता है जन्म दिवस जरूर होता है मुझे इस बात की खुशी है कि अब रेल्वे ने रेल्वे स्टेशनों का जन्मोत्सव यानि स्थापना दिवस मनाना शुरू किया है हाली में तमिल नावी के कोईम टूर, मुंबई के छत्रपती सिवाजी टर्मिनस, पूने समेत कई स्थापना दिवस को सेलिब्रेट किया गया कोईम टूर के रेल्वे स्टेशन ने तो यात्रियों की सेवा के 150 वर्थ पूरे किये हैं ऐसी उपलब्दियों पर वहां के लोगों को गर्गबव होना भहुत स्वाभाविक है अब रेल्वे स्टेशनों का जन्म दिवस मनाने की इस परंपरा का और विस्तार किया जाएगा इससे जादा से जादा लोगों को जोड़ा जाएगा मेरे परिवार जन्म अम्रित काल में देश ने एक भारत स्रेष्ट भारत इस वीजन को संकर्व से सिद्धी का माध्यम बनाया है 2047 के जब देश आजादिक के सो साल मनाएगा 2047 विक्सीद भारत का लक्षा हासिल करने के लिए हर राज का हर राज के लोगों का विकास भी उतना ही जरूरी है पहले की सरकारों में जब कैबिनेट का गठन होता था तब इस बात की सबसे ज़्यादा चर्चा होती थी कि रेल मंत्राले किसको मिलेगा माना जाता था कि रेल मंत्री जिस राज्ये से हो का उसी राज्ये में ज़्यादा ट्रेने चलेगी और उसमें भी होता ये था कि नई ट्रेनों की गोश्णाएं तो कर दी जाती थी लेकिन पट्री पर बहुत कम ही उतरती थी इस्वार्थ भरी सोच ने रेलिवे काई नहीं देश का बहुत बड़ा नुक्सान किया देश के लोगों का नुक्सान किया अब देश किसी राज्य को पीछे रखने का जोखिम नहीं ले सकता हमें सबका साथ सबका विकास के वीजन को लेकर आगे बढ़ते रहना होगा मेरे परिवार जनों आज मैं रेलिवे के अपने परिश्रमी करमेचारियों से भी एक बात कहूंगा जब कोई दूसरे शहर या दूर किसी जगर से यात्रा करके आता है तो उससे सबसे पहले यही पूछा जाता है कि सफर कैसा रहा वो व्यक्ति सिर्फ अपने सफर का अनुभवी नहीं बताता वो घर से निकलने से लेकर मंजिल तक पहुँचने के पूरी बात करता है वो बताता है कि रेल्वे स्टेशन कितने बदल गए हैं वो बताता है कि ट्रेनों का परिचालन कितना व्यवस्तित हो गया है उसके अनुभवों में टीटी का वहवार उसके हाथ में कागज की जहग़, टैबलेट, सुरक्षा के इंतजाम खाने की क्वालिटी, सब प्रकार की बाते होती हैं इसलिए आपको रेल के हर कर्मचारी को इस दब ट्रावेल के लिए यात्रियों को अच्छा अनुभव देने के लिए लगातार संबेदन सिल रहना होता है और आजकल ये बाते जब सुनने को मिलती है कि इतना अच्छा हुआ, इतना अच्छा हुआ, इतना अच्छा हुआ, तो मन को एक खुशी मिलती है और इसलिए मैं ऐसे जो प्रतिबद रेल कर्मचारी हैं, उनकी भी जी जान से बढ़ाई देत करता हूँ मेरे परिवार जनों, भारतिय रेल्वे ने स्वच्छता को लेकर जो नए प्रतिमान गड़े हैं, उसे भी हर देश वासे ने नोटिस किया है पहले की अपेक्षा, अब हमारे स्टेशन्स, हमारी ट्रेने कहीं जादा साफ रहने लगी है आप जानते हैं, गांधी जैनती दूर नहीं है स्वच्छता के प्रती गांधी जी का जो आगर था, वो भी हम जानते हैं स्वच्छता के लिए किया गया हर प्रयास, गांधी जी को सच्ची स्रद्धांजली है इसी भावना के साथ, अपसे कुछ दिन बाद, एक अक्तुबर को, एक अक्तुबर को सुबह दस बजे, याद रखिए एक अक्तुबर को सुबह दस बजे, स्वच्छता पर एक बहुत बड़ा आयोजन होने जा रहा है देश के कोने कोने में हो रहा है, और देश वाच्छों के नित्रुत्म में हो रहा है मेरा आप से आगर है, बहुत आगर है, आप भी स्वच्छता के इस अभ्यान से जुरुर जुड़े एक तारीक दस बजे का समय अभी से पक्का कर लीजिए गांधी जन्ती पर हर देश मासी को खादी और स्वदेशी उत्पादों की खरीद का मंत्र भी दोहराना चाहिए दो अक्तूबर को गांधी जन्ती है, 31 अक्तूबर सदार वल्लभाई पटेल की जन्ती है एक प्रकार से पूरा महना हम प्रयत्त पुर्वख खादी खरीदें, हैंडलूम खरीदें, हैंडी क्राप खरीदें हमें लोकल के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वोकल होना ही है साथियों मुझे विश्वास है कि भारतिय रेल और समाज में हर स्तर पर हो रहा बढ़लाओ विश्विद भारत के और एक महत्वकून कदम साबित होगा मैं एक बार फिर नई बंदे भारत ट्रेनों के लिए देश के लोगों को बहुत बहुत शुपकामनाय देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद